नमस्कार सर, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं इस बने हुए मकान की जानकारी लेकर, जो कि दोस्तों यह मकान कम कीमत के साथ अर्जेंट बिकाऊ है। तो साथियों, अगर आप इस मकान को ख़रीदना चाहते हैं या आप सभी इस बने हुए मकान के बारे में कंप्लीट जानकारी को हासिल करना चाहते हैं तो दोस्तों बने रहिए आप सभी हमारे इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि मैंने आपको इसी छोटी सी वीडियो के माध्यम से इस बने हुए मकान के बारे में पूरी तथा कंप्लीट जानकारी दे दी है। और साथ में ये भी बता दिया गया है कि यह मकान कहाँ पर बिकाऊ है, इस मकान की लोकेशन क्या है, मकान कितने प्राइस तक बिकाऊ है। साथियों, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, यह जो मकान आपको दिखाया जा रहा है, जो कि दो भाइयों के बीच बंटवारा होने के कारण अपना यह मकान एक हिस्से का बेचना चाहते हैं। इस मकान को खरीदते वक्त आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा मकान है। किसी भी प्रकार की इस मकान में आपको दिक्कत, कोई भी असुविधा आपको इस मकान में नहीं देखने को मिलेगी। चलिए बात कर लेते हैं इस मकान के बारे में। तो साथियों, यह मकान आपको कुल टोटल 900 स्क्वायर फीट के एरिया में बना हुआ देखने को मिल जाता है, जो कि बात कर लेते हैं इस बने हुए मकान में रूम की संख्या के बारे में। तो दोस्तों, इस bikaumakan में आपको जो रूम की संख्या मिलने वाली है, लगभग आपको इसमें सात बने हुए रूम देखने को मिल जाएंगे, जिसमें से आपको दो बेडरूम, एक बाथरूम, किचन, टॉयलेट, बरामदा, गैलरी, लॉबी, एक आपको छोटा सा हॉल देखने को मिल जाएगा। इस मकान में साथियों आपको जो है पानी की व्यवस्था समरसेबल के माध्यम से प्राप्त हो जाती है और मकान में लगे समरसेबल के माध्यम से भी आप इसमें पानी को प्राप्त कर सकते हैं। वहीं पर बात कर ली जाए इस मकान की कीमत के बारे में, तो साथियों ऑनर ने अपने इस bikaumakan की कीमत मात्र 11 लाख रुपए रखी है, जो कि 11 लाख रुपए में यह अपना बना बनाया मकान बेचना चाहते हैं। तो अगर आप लोगों के पास 11 लाख का बजट है और इतने बजट के साथ अगर आप सभी इस मकान को खरीद सकते हैं, परचेस कर सकते हैं, तो देरी न करते हुए आप हमें कमेंट माध्यम से या हमारे यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में जा कर के वहाँ पर आपको जो ईमेल आईडी दिखेगी उस ईमेल आईडी के माध्यम से भी आप हमसे संपर्क करके बता सकते हैं। तो हम आपकी बात इस मकान के ऑनर से करवाएंगे और यह मकान दिलवाने में आपकी पूरी से पूरी सहायता करेंगे। बात कर लेते हैं इस मकान में गाड़ी पार्किंग की सुविधा के बारे में। तो साथियों, इस bikaumakan में आपको जो है गाड़ी पार्किंग की सुविधा भी बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है, जो कि इस मकान में आप अपनी एक फोर व्हीलर, एक टू व्हीलर गाड़ी बड़े आराम से खड़ी कर सकते हैं। वहीं पर बात कर लीजिए इस मकान के साइड के रास्ते के बारे में, तो साथियों इस bikaumakan का आपको जो साइड का रास्ता मिलने वाला है, लगभग आपको 12 फीट का रास्ता देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको इस मकान तक आने जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई भी तकलीफ नहीं होने वाली है। बात कर लीजिए लोकेशन के बारे में, तो दोस्तों यह मकान आपको उत्तर प्रदेश के राज्य में देखने को मिल जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश के राज्य यह मकान आपको लखनऊ डिस्ट्रिक्ट में मकान देखने को मिल जाता है। जो कि बात कर लेते हैं लखनऊ डिस्ट्रिक्ट में यह मकान कहाँ पर उपस्थित है, तो साथियों यह मकान आपको लखनऊ डिस्ट्रिक्ट के में देखने को मिल जाता है, जो कि यह आपको गोमती नगर इलाके में मकान देखने को मिल जाता है। सेक्टर नंबर 2 नई बस्ती में यह मकान उपस्थित है, जो कि मात्र 11 लाख रुपए की कीमत के साथ बिकाऊ है। तो दोस्तों, अगर आपको कीमत, लोकेशन दोनों पसंद है और इन दोनों लोकेशन का यह मकान आप खरीद सकते हैं तो बहुत ही आपको अच्छा यह मकान मिलने वाला है। दोस्तों, अगर आप किसी अन्य राज्य से हैं या किसी अन्य लोकेशन से हैं और वहाँ के सस्ते bikaumakan अगर आप खरीदना चाहते हैं, तब भी आप हमसे बता सकते हैं कि आपको कौन सी लोकेशन पर कहाँ पर कितने प्राइस तक का मकान चाहिए। तो वहाँ के प्रॉपर्टी डीलर से संपर्क करके हम आपके द्वारा बताए गए लोकेशन के जो भी सस्ते bikaumakan होंगे उनकी वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड करेंगे, ताकि आपको भी शहर में बने हुए सस्ते से भी सस्ते मकान सबसे पहले मिल सके और आप उस मकान में सबसे पहले शिफ्ट हो सकें। तो दोस्तों, तब तक के लिए हम अपनी इस वीडियो से अलविदा चाहते हैं। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ व किसी अन्य सस्ते से भी सस्ते बने हुए अच्छे bikaumakan के साथ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से अपना कोई भी मकान, प्लॉट, ज़मीन को बेचना चाहते हैं, सेल करवाना चाहते हैं, तब भी आप हमसे बता सकते हैं और अपनी एक वीडियो बनाकर हमारे कॉन्टैक्ट आईडी पर भेज सकते हैं। तो दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ।